तो जब भी आप चाननी चौक जाएं तो मैट्रो से ही जाएं क्योंकि अकसर वहाँ पे जामी लगा रहता है और जाते ही सबसे पहले खाएं हमने दही बल्ले जो काफी फेमस हैं यहां के और चाननी चौक में आज और दिन की तरह भीड़ी नी थी थोड़ा खाली लग रहा था और मैंने भी कुछ अपना साड़ी के साथ का ब्लाउज लेना था तो वही देखने के लिए निकल पड़े ह यहां यहां पे और आपी देर होगे हमको घुमते घुमते हैं यहां पे खाली आज तो ज्यादा भीड़नी है चाल में चौक में तो हम पाला आ गए हैं और चीकु भी है यहां पे बड़ाई यहां बैठे हैं तो चीकु लेटा है यहां पे टाइगर के साथ दिखा उसकी शकल तो दिखा टाइगर लेटा और उसके कंबल में चीकु भी लेटा हुआ है और पालम से ही शाम को निकल गए हम द्वारिका की तरफ जहां पे लगा था यह उत्तरेणी का मेला और काफी लेट ही पहुँचे हम क्यूंकि सब कतम हो गया था हमें मालूम नहीं था लेट तो हो गए थे हम पर अभी भी मतजोया शॉप्स लगी वी थी जिनका समान भी कानी था वो अभी भी बेच रहे थे और गलोबंद और नत की काफी भरमार थी वराइटी भी काफी आ रखी थी यहां पे और काफी सारा समान लगा था यह गड़वाल का कितने के यह अचार ना थे और आपको अगर यह समान लेना था तो इनका ओनलाइन स्टोर भी था तो आप जो ओनलाइन भी मगा सकते हैं जो समान आपको पसंद आ रहा है यह जो खतम हो गया है तो यहां पे अक्रोड थे काफी मदब अच्छे थे काफी समान था मदब यहां पे नमग भी था सारे गड़वाल के आभूशन मिल रहे थे यहां पे और एट सब क्या अलग अलग थे कोई 200 में दे रहा था कोई 500 कोई 700 कोई 300 वराइटी काफी सारी आ रहा थी थी इनके पास इनके तो बर्मार है बहुत ही है कितने कितने के नद्री हैं कितने कितने के नद्री हैं हमको थ्वेड़ों लेट हो गये सारा अभी तक खाली हो गया हम लेट हो गया इधर देख लो दिखाना चाहते हूं कौन को ना रखे मेरे साथ चाचा ते चाचा और चाचल बता है नीजवीत है अरे आप मुझे दी पता था कि अच्छा अच्छा बट होंगे अच्छा लेट है कि दर है चोटा बागड़नी है चोटा प्यक्ष्ट बड़े हैं जादा पूछते हैं और यह नमक लिया गाउं का नमक है जो सौरपे की डिब्री मिल रही थी नमक ले जारी है अई चून तो साथ लगाए जो नमक ले जारी है नमसकर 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 लगा जारी है ठंड़ा ज्याद हो रहा है तो गरी जा रहे हम सीदे पालम